मैंने खुद ने मेरे अगर एक लाख साठ हज़ार रुपये लगाए तो मैं खुद भी कोई पागल तो हूँ नहीं कि मैं आके यहाँ पे इसकी बुराई करूँगा। जेन्युइनली जो हमें फील हुआ, मैं ये चाहता हूँ कि मतलब
ये अगर पहले दिन से हिलता ना कोई दिक्कत नहीं थी, बट भाई का कहना है कि
जो मतलब प्रीमियम कार्स वगैरह के इंटीरियर्स वगैरह में आता है, बट आप ये चीज़ चेक करो।
देखो कौन सी भी गाड़ी हो स्क्रैचेस तो आ जाते हैं, बट इसमें शोरूम वालों ने क्लच प्लेट चेंज करने का बोला ना, प्रूफ भी दिखा देते हैं, बिल भी निकाल ही दो।
समझ में आता कि हाँ मैं बिल बता देता हूँ आपको।
सुबह ही अभी शोरूम से आ रहे हैं।
मैं सुबह ही आ रहा हूँ, मैंने ये बिल है। अभी बहुत सारे हेटर्स भी आ जाएंगे नीचे कमेंट करने।
तो hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope बहुत ही बढ़िया होंगे। इतनी प्रॉपर लोकेशन पर आज एक नेगेटिव पर वीडियो बनाने आए हैं, जैसा कि आपने थंबनेल टाइटल से देख लिया होगा। N160 पर इतने सारे कंटेंट आज तक हमने बनाए। इनफैक्ट इस बाइक के ओनर से भी मैं इंट्रोड्यूस कराने वाला हूँ, उनके साथ भी ओनरशिप एक्सपीरियंस डाला था, पूरी तारीफ ही करी थी और एक तरीके से Pulsar N160 के प्राउड ओनर ही थे। बट कुछ जेन्युइन प्रॉब्लम्स इस गाड़ी में आने लग गई है जो मैंने सोचा कि यार आप सबके साथ भी शेयर करना चाहिए, because इस गाड़ी ने इंडियन मार्केट में इतने कम टाइम में अपना मार्केट जमा लिया है। जून 2022 मतलब अराउंड डेढ़ साल पहले इंडियन मार्केट में ये गाड़ी आई थी और सच में 160 सीसी के सेगमेंट में सारी गाड़ियों को पीछे कर दिया है और सबसे पीक पे ये सेल हो रही है। बहुत सारी खूबियाँ भी है, बट जो कुछ कॉन्स हमें फील हुए ना, जो कुछ प्रॉब्लम्स ओनर को स्पेशली आ रही है, वो आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो मेरे साथ ज्वाइन हो रहे हैं जयेश भाई, इनका चैनल है इंदौरी मोटरॉइड्स और हमने अराउंड कितने भाई छः महीने पहले डाली थी वीडियो,
हेलो शो छः महीने पहले डाली थी, हज़ार पंद्रह सौ किलोमीटर तब चली हुई थी गाड़ी। मतलब आप मुझसे अगर दस पंद्रह बीस दिन पहले भी पूछते ना तो मैं यही सजेस्ट करा है मैंने सब्सक्राइबर को, प्राउड ऑनर रहा हूँ मैं।
प्राउड ओनर।
मेरे सब्सक्राइबर्स को, इनके सब्सक्राइबर को इनके वीडियो में, या मेरे जो भी लोकल में भी फ्रेंड्स वगैरह उनको अगर सेम सेगमेंट में गाड़ी लेनी थी तो मैंने हमेशा से सजेस्ट करी थी।
सो डिटेल में जयेश भाई अपना एक्सपीरियंस शेयर करने वाले हैं। So without wasting time let's start the video. So guys देखो, आज की वीडियो में कोई ओनरशिप एक्सपीरियंस नहीं है, कुछ कॉन्स बताने वाले हैं, जेन्युइन कॉन्स बताने वाले हैं। और जयेश भाई को जो अभी सेकंड सर्विस के बाद दिक्कतें आना चालू हुई वो आज की वीडियो में शेयर करने वाले हैं। सबसे पहले तो नेगेटिव की बात करें तो यार इसका रियर सस्पेंशन बहुत ही स्टिफर साइड है। भाई बताना डिटेल में रियर सस्पेंशन और जो कीचड़ वाली बात आप बता रहे थे।
यार ऐसा होता है कि फ्रंट सस्पेंशन बहुत प्यारे तरीके से सेट है, बहुत सही तरीके से सेट है, फीडबैक काफ़ी अच्छा आता है। बट रियर सस्पेंशन आइए आप देख सकते हो, ये दबता ही नहीं है। अभी स्टैंड हमने थोड़ा सा ऐसा लगा रखा है तो इतनी भी दबरी नहीं तो दबता नहीं है। प्लस मैं आपको इसमें फ़ोटो अटैच करवा दूंगा शिव भाई को, वो आप देखोगे मतलब तीस चालीस की स्पीड में मैं चला रहा था और जो पिलियन बैठा हुआ था उसने वाइट कलर का शर्ट पहन रखा था और बारिश ऐसे हो नहीं रही थी, बट नॉर्मल जो बारिश का थोड़ा कीचड़ रहता वो था ना, मैं उसमें हाई स्पीड में ले जा रहा था। तीस चालीस में उस बंदे का पूरा शर्ट ख़राब हो गया और लिटरली गर्दन तक कीचड़ आता है। इनफैक्ट वो तो छोड़ो, चलो पिलियन का फिर भी एक बार समझ में आता है कि टायर अगर में गैप है तो आ जाता है। मैं जब अकेला भी चलाता हूँ और अगर मैं पचास साठ में से निकाल रहा हूँ पानी वाली जगह पे से, तो लिटरली मेरी गर्दन पे फील होता है मुझे कीचड़ आता हुआ।
अब देखो यहाँ पर आपको बता देता हूँ, जैसे कि लोग एम टी फिफ्टीन की बात करते हैं तो लोग बोलते हैं रियर सीट अनकंफर्टेबल है, बट यहाँ पर आप देख सकते हो इसमें जो अपोल्स्ट्री दी है ना, नो डाउट पीलियन के लिए कंफर्ट काफ़ी बढ़िया है, बट यहाँ पर कंपनी ने टायर हगर दिया है, यहाँ पर टेल टाइडी दी है। बहुत सारे लोग इसलिए नहीं हटाते because लोग सोचते हैं कि यार कीचड़ ना उड़े। नॉर्मल कीचड़ में से भी आप निकाल रहे हो ना तो पूरा कीचड़ इस पर उड़ जाता है। तो पहला नेगेटिव है अगर एन लेने का प्लान कर रहे हो तो रियर सस्पेंशन आपको स्टिफर साइड मिलने वाले। दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो भाई शेयर कर रहे थे, भाई बताना तुम क्लच वाली क्या बात बता रहे थे।
अभी रिसेंटली ये हुआ कि मैंने सर्विस पर डाली गाड़ी दस एक दिन पहले, तो उसके पहले तक गाड़ी बिल्कुल ओके थी, मतलब मैंने जैसा स्टार्टिंग में बोला कि मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं थी, इनफैक्ट मैं लोगों को सजेस्ट करता था। बट जब से मैंने सर्विस करी उसके बाद मुझे कुछ इशू फेस करने पड़ रहे हैं। मतलब इनिशियली तो ये हुआ कि मेरा माइलेज सबसे पहले ड्रॉप हुआ, तो मतलब ऐसा था कि ये पहले 40-45 दे देती थी सिटी कंडीशंस में, और हाईवे पे जैसे कि मैं इसको एक मंथ पहले उज्जैन लेके गया था तो वहाँ पे मुझे 52 का इसने दिया था, और वो रियल माइलेज था, मैंने कैलकुलेट भी करा था और मीटर पे भी ऑलमोस्ट उतना ही शो कर रहा था। देन सबसे पहले क्या हुआ, जैसे मैंने बताया माइलेज गिरा, तो मैंने अभी सेकंड सर्विस होते से ही सात लीटर पेट्रोल डलवाया, उसमें अप्रॉक्स थोड़ी सी ज़्यादा चलनी चाहिए थी, थोड़ी नहीं मतलब बहुत ज़्यादा चलनी चाहिए थी। आ, सात लीटर पेट्रोल में गाड़ी चली है मात्र 195 किलोमीटर, तो अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो 27-28 का माइलेज आता है, तो 160 के हिसाब से। और ऐसा भी नहीं था कि मैं रेव करके चला रहा हूँ, मैं नॉर्मली 40-50 पे ही चला रहा था, अभी तो सिटी में ही था, तो इतना माइलेज में ड्रॉप आया। फिर उसके बाद से मुझे लगा कि यार कुछ तो प्रॉब्लम चल रही है, तो मैंने नोटिस करना चालू करा।
माइलेज का एक इशू आया है सर्विस के बाद, और मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा भाई का चैनल है, आपको डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा। ऐसा नहीं है कि कुछ कंटेंट के लिए बता रहे हैं, भाई खुद एक यूट्यूबर है, जयेश निगोस्कर इंदौरी मोटराइड्स नाम से चैनल है। तो हम चाहते हैं कि यार आप ये गाड़ी ले रहे हो, नो डाउट लो, अच्छी सेल हो रही है, बट इसकी कुछ दिक्कतें जो सेकेंड सर्विस के बाद पाँच हज़ार किलोमीटर प्लस चलाने के बाद जो आई है वो आपको बता रहे हैं। थर्ड नेगेटिव आपको बताना चाहूँगा, अगर फ्रंट से भाई दिखाना, यहाँ पर आप देखोगे ना इंडिकेटर्स वगैरह आप सारी गाड़ियों में देखोगे प्ले रहता ही है नो डाउट, बट ये गाड़ी अराउंड चार पाँच हज़ार किलोमीटर चल गई, उसके बाद जो ये प्ले है ना बहुत ज़्यादा बढ़ गया। मतलब अगर आप गाड़ी स्टार्ट करके भी यहाँ पर देखते हो,
पहले ऐसा था कि एन वन सिक्सटी जिन जिन ने चलाई है उनको ये मालूम है कि ये गाड़ी बिल्कुल वाइब्रेट नहीं करती, करती भी है तो बहुत हाई स्पीड पे जाके नीचे हल्के से फुट पैक्स वगैरह, हाँ फुट पैक्स वगैरह पे आते हैं।
फुट पैक्स पे आते हैं। हाँ
और वाइब्रेशन का इशू तो मुझे कभी रहा ही नहीं था सेकंड सर्विस के पहले, बट अभी ऐसा सीन हो गया है कि मैंने नोटिस करना चालू करा कि वाइब्रेशन हमेशा जो होती है ना गाड़ी में नीचे से ऊपर ट्रैवल करती है कभी भी, क्योंकि इंजन नीचे रहता है ना, देन वो उसके बाद ऊपर आती है, टैंक पे आती है, फिर इन पे आती है, हैंडल बार्स वगैरह पे आती है।
हम्म
बट मैंने नोटिस करा तो ये आप देखो,
पास से दिखाना भाई, एकदम पास से जूम करके। एक
ये जैसे ही मैं स्टार्ट करूँगा, ये आप देखो, ये कंटिन्यूसली वाइब्रेट करता रहता है अगर कम आरपीएम पे रहता है तो। ये इशू पहले आता ही नहीं था, मतलब वाइब्रेशन तो थी नहीं इसमें, इतनी ऊपर आने की तो बात ही मतलब काफ़ी अलग हो जाती है। तो एक ये इशू मैं फेस कर रहा हूँ उसके बाद।
मतलब ऐसा नहीं है, देखो ये अगर पहले दिन से हिलता ना कोई दिक्कत नहीं थी, बट भाई का कहना है कि इतनी चलाने के बाद अराउंड सिक्स मंथ या सेवन मंथ हो चुके हैं ना भाई, कितने हो गए, छः सात महीने हो चुके, उसके बाद ये दिक्कतें आ रही है जो आपके साथ शेयर करना ज़रूरी थी।
हाँ सेवन मंथ हो।
अब नेक्स्ट भाई हमें नेगेटिव बता रहे थे वो इसकी बिल्ड क्वालिटी। पल्सर में क्या है ना, पल्सर में आप एन वन सिक्सटी में ही देखोगे ना तो पल्सर में आसपास ही इतनी चॉइसेस है, पल्सर 150, पी वन फिफ्टी, अभी एन वन फिफ्टी भी निकाल दी है, एन एस वन सिक्सटी और एन वन सिक्सटी।
बट स्पेशली अगर आप भाई की फैमिली में घर पे एन एस वन सिक्सटी भी है तो उससे आप कंपेयर करोगे ना, अगर टैंक पे यहाँ पर आप देख लो, टैंक पे नो डाउट गाड़ी का वेट इतना अच्छा है, तो यहाँ पर आपको बिल्ड क्वालिटी वगैरह काफ़ी बढ़िया मिलती है।
एन एस वन सिक्सटी भी है।
बट भाई रियर पैनल क्या बता रहे थे वो दिखा देना।
यार मेरे घर पे मतलब अप्रॉक्स छः सात बाइक्स है, तो पोर्च में रखने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आती है, तो मतलब अपन एक साइड खड़े होकर उठा के रखते हैं। तो मैंने एक चीज़ नोटिस करी कि मतलब नो डाउट क्वालिटी तो बहुत अच्छी है पैनल की, मतलब सॉफ्ट प्लास्टिक है जो मतलब प्रीमियम कार्स वगैरह के इंटीरियर्स वगैरह में आता है, बट आप ये चीज़ चेक करो तो ये चीज़ मैंने मेरी एन एस में भी पाँच से छः साल हो गए मुझे एन एस ओन करते हुए, उसमें कभी मुझे क्वालिटी का इशू नहीं आया। मतलब लोगों ने पैनल गैप्स वगैरह बोलते हैं उतना तो मैं माइंड नहीं करता अगर वो परफॉर्मेंस वगैरह दे रही है वैसी तो, बट ये चीज़ें थोड़ी मुझे लगी कि यार ये चीज़ें थोड़ी सही हो सकती थी, इन पार्ट की क्वालिटी इंप्रूव करना थी या नीचे से कुछ सपोर्ट देना था, कुछ ऐसा कर सकता था बजाज।
एक और चीज़ बताना चाहूँगा, बहुत सारे जो एन एस वन सिक्सटी ओनर्स होंगे उन्हें पता है कि कोई भी वाइट कलर उसमें नहीं लेता बिकॉज उसकी पेंट क्वालिटी बहुत बेकार बताते हैं लोग।
हम्म।
बट यहाँ पर आप देखोगे, यहाँ पर भाई ने कहीं पार्क करी होगी, देखो कौन सी भी गाड़ी हो स्क्रैचेस तो आ जाते हैं, बट इसमें इतने माइनर मतलब इतने इजीली स्क्रैचेस इस पेंट पर आ गए, आप खुद देख सकते हो। तो कहीं ना कहीं बजाज पेंट क्वालिटी में कॉस्ट कटिंग करता है। और ये बात भी यार इतनी अफोर्डेबल प्राइस में आपको इतनी बढ़िया गाड़ी दे रहा है, इतनी वेटेड गाड़ी दे रहा है, तो कुछ ना कुछ प्रोस कॉन्स रहेंगे। बट अगेन यही बोलना चाहूँगा, आज की वीडियो का मोटिव ये है कि यार आप डेढ़ लाख रुपये, एक लाख साठ हज़ार लगा रहे हो, तो क्रिएटर्स अपना एक जेन्युइन एक्सपीरियंस आपके लिए शेयर कर रहे हैं। तो ये कुछ प्रॉब्लम्स थी भाई, और क्या बता रहे थे आप प्रॉब्लम में?
देखो अभी बहुत सारे हेटर्स भी आ जाएंगे नीचे कमेंट करने, आदत है, आदत है, कोई दिक्कत नहीं है।
ऐसा नहीं है देखो, हाँ
बट बाकी आप सोचो बोलने से पहले, हमको भी कोई वो नहीं है। अब मैंने खुद ने मेरे अगर एक लाख साठ हज़ार रुपये लगाए तो मैं खुद भी कोई पागल तो हूँ नहीं कि मैं आके यहाँ पे इसकी बुराई करूँगा। जेन्युइनली जो हमें फील हुआ, मैं ये चाहता हूँ कि मतलब आप लोगों ने फेस नहीं करो या आपके साथ हो रहा है तो आप भी रिलेट कर पाओ और अपने को मालूम पड़े कि ये जेन्युइनली बहुत सारी गाड़ियों में प्रॉब्लम आ रही है, सिर्फ मेरी गाड़ी में प्रॉब्लम है, वो चीज़ें समझ में आ जाती है।
अब जैसे कि मैंने इस गाड़ी को अभी चलाया, लास्ट टाइम मैंने एक राइड वीडियो बनाई थी, बट अभी मतलब यार एक पुरानी गाड़ी वाली फील आ रही थी, बिकॉज क्या पता शोरूम वालों ने क्लच प्लेट चेंज करने का बोला ना, तो यहाँ पर देख सकते हो आप क्लच कुछ इस टाइप से सेट कर दिया कि आप खुद देख सकते हो अभी प्ले कितना हो रहा है ये। तो मतलब क्या सीन है इसका,
इसका सीन ऐसा है भाई कि मैं सुबह लेके गया इसको क्योंकि ये सब प्रॉब्लम्स हो रही थी, तो मैंने बोला यार एक चीज़ होती तो अपने को समझ में आता कि हाँ मैं बिल बता देता हूँ आपको।
प्रूफ भी दिखा देते हैं, बिल भी निकाल ही दो। सुबह ही अभी शोरूम से आ रहे हैं।
मैं सुबह ही आ रहा हूँ, मैंने अभी थोड़े दिन पहले ही मतलब दस एक दिन पहले ही सर्विस कराई थी। ये बिल है, बिल नो डाउट मतलब सर्विस डेढ़ सौ रुपये में सेकंड सर्विस कर दी इन्होंने, उसमें इन्होंने ऑयल भी रिफ़िल करा है और चेन क्लीन ल्यूब भी करा है। तो ये आपको प्रूफ मिल गया कि सर्विस सस्ती थी, उसमें मुझे कोई वो नहीं है। बट इन लोगों ने उसके बाद ये सब प्रॉब्लम फेस करना पड़ रही है मुझे। तो जब ये इतनी सारी प्रॉब्लम्स आ रही थी तो मैं आज वापस गाड़ी लेके गया, मतलब मुझे टाइम मिला तो मैं लेके जाता हूँ, सर्विस वालों से बात करता हूँ, तो उन्होंने बताया कि इसकी क्लच प्लेट चिपक गई है। मतलब अभी आप रीडिंग बता दो, पाँच हज़ार पाँच सौ चौपन किलोमीटर हुई है गाड़ी। और जैसा कि मैंने वीडियो में ऑलरेडी मेंशन करा, मेरे घर पे ऑलरेडी इतनी गाड़ियाँ हैं, बजाज की इतनी गाड़ियाँ, मतलब बजाज की ऑलमोस्ट हम हर गाड़ी यूज़ कर चुके हैं। मेरे अच्छी चल चुकी है, मतलब ऐसा भी नहीं, मतलब मेरे घर पे एक डिस्कवर है जो दो लाख किलोमीटर चल चुकी है, पल्सर वन जो दो है वो पचास पचास हज़ार किलोमीटर से ज़्यादा ही चल चुकी है।
और अच्छी चल भी चुकी है,
तो ऐसा तो है नहीं कि हमें गाड़ी चलाते आती नहीं है या हमारे घर पे मतलब पहली गाड़ी हो। उसके बाद अगर ये चीज़ फेस करने को मिल रही है तो मुझे यही लग रहा है कि या तो बिल्ड क्वालिटी में इशू है या सर्विस वालों ने कुछ करा है, क्योंकि यार इतनी जल्दी क्लच प्लेट चिपकना, मतलब इतना राइडिंग एक्सपीरियंस होने के बाद ये नॉर्मल बात नहीं है।
ये इशू नहीं आना चाहिए। कोई न्यू बिगनर हो तो वो इशू आ सकता है। ऐसा भी नहीं, गाड़ी के बहुत एडवांटेज भी है बिकॉज 160 सीसी में इसको एक चलाने का अलग ही फील है। दूसरी चीज़ भाई हमेशा बोलते हैं, अभी वीडियो शूट करने के पहले भी बोल रहे थे, यहाँ आगे से भाई व्यूअर्स को दिखा देना, इसके जो लाइट्स है सेगमेंट में सबसे पावरफुल है। सेगमेंट में मतलब भाई ने बोला अभी कौन सी भी गाड़ी आप ले आओ इस सेगमेंट में या हायर सेगमेंट में भी, इसके अकेले के जो प्रोजेक्टर है बजाज लाइनअप में सबसे पावरफुल बोल सकते हैं।
भाई मैंने चार लाख तक की गाड़ी भी जितनी भी आती है अपनी, उनके भी प्रोजेक्टर ऑन देखे हैं, साइड बाय साइड कंपेयर भी करें।
हम्म।
मतलब कुछ लोग बोलेंगे आर एस में दो प्रोजेक्टर आते हैं, भाई मैंने रियल लाइफ में दोनों को साइड बाय साइड खड़ा करके देखा है। इसका मतलब एंगल भी जो रहता है वो काफ़ी ज़्यादा वाइड रहता है, प्लस इंटेंसिटी जो है लाइट की, मतलब मैं एक वीडियो में पहले भी बता चुका हूँ कि अगर रात का समय भी हो और इस घास में तुम सिक्का ढूंढ लोगे, इतनी लाइट रहती है। और मतलब जिन लोगों ने चलाई उनको मालूम है ये बात, जिन्होंने नहीं चलाई उनको लग रहा होगा कि क्या बात कर रहा है, बट रियली इतनी पावरफुल है इसकी लाइट, मतलब मैंने हर बार तारीफ़ ही करी इस चीज़ की। तो
आज की वीडियो का अगेन बोलना चाहूँगा, मोटिव ही इतना था कि यार आप ये गाड़ी ले रहे हो तो आपको जेन्युइन प्रॉब्लम्स है इस गाड़ी में वो पता लग जाए, और ये problems owner to owner vary भी कर सकती है। हो सकता है जयेश भाई को जो इश्यू आए हो आपको ना भी आए हो, बट रियर सस्पेंशन के बारे में हमने आपको बताया, कीचड़ उड़ने के बारे में हमने आपको बताया, वाइब्रेशंस के बारे में बताया, और भाई कुछ नेगेटिव्स?
नेगेटिव तो कुछ नहीं है, बस मेरा ये कहना है कि अगर बजाज की टीम से कोई देख रहा है शिव भाई का वीडियो तो प्लीज़ कुछ सॉल्यूशन निकालो। मतलब मैं ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, अभी इन्होंने भी चला के देखी तो ये यही कह रहे थे कि नई गाड़ी वाला फील नहीं आ रहा है। सेम चीज़ मुझे भी लग रही थी दो चार दिनों से कि यार जो पहले फील आता था, ऐसा लगता था कि हाँ अभी पाँच हज़ार किलोमीटर चली हुई गाड़ी चला रहा हूँ मैं, मतलब मेरी पचास हज़ार चली हुई एन एस वाला मुझे फील दे रही है ये।
तो गाइज़ यही थी आज की video on problems in all new Pulsar N160। Jayesh भाई ने अपना सारा एक्सपीरियंस शेयर करा। आप में से जो कोई N160 ओनर्स देख रहे हो और आपका जितना भी तीन महीने, छः महीने, वन ईयर का जो भी जेन्युइन एक्सपीरियंस है, कमेंट में एक बार ज़रूर शेयर करके जाना। इस वीडियो के थ्रू चैनल पर आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। सो मिलते हैं ऐसे एक इंटरेस्टिंग कॉन्टेंट के साथ।